Press the bell icon on the YouTube app and never miss
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे कि क्यों भारतीय मेजर गौरव आर्या से पाकिस्तानी पत्रकार Arzoo kazmi नाराज खफा हो गई। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें अपनी न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जी जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी आपको फौरन ही नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। बात करेंगे आज हम सबसे पहले हिंदुस्तान पाकिस्तान की। आप जैसा कि जानते ही हैं कि अमेरिका में, बल्कि इसमें अमेरिका भी शामिल है, अमेरिका में जो है वो क्रिकेट वर्ल्ड कप होने जा रहा है और नाइन्थ जून को हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में मैच भी खेलेंगे, ये भी बताया गया है। उसके साथ ही जी ये कहा जा रहा है कि न्यूयॉर्क में जो है वो सिक्योरिटी जो है वो काफी सख्त कर दी गई है, सिक्योरिटी टाइट की गई है और उसकी वजह ये बताई गई है कि आईएसआईएस खुरासान की तरफ से एक थ्रेट आया है या उन्होंने एक धमकी दी है कि अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में मैच खेलेंगे तो वहां पर किसी किस्म का अटैक किया जा सकता है। इसको लेकर यकीनन जो आ, क्रिकेट के शदाई हैं या जो क्रिकेट को पसंद करते हैं वो लोग तो खैर परेशान हैं ही, लेकिन जो लोग क्रिकेट नहीं भी देखते और हिंदुस्तान पाकिस्तान की न्यूज़ को देखते हैं यकीनन वो भी काफी परेशान हो गए। ऐसा होना तो नहीं चाहिए। अमेरिका जैसी जगह पे आप इस किस्म की धमकी आ जाना और उसके बाद अमेरिका की इंतजामिया या मैनेजमेंट का परेशान बौखला जाना हमें यकीनन अजीब ही लग रहा है। लेकिन बहरहाल ये आईएसआईएस वाले जो हैं आपको मालूम है कि इनके ऊपर कोई भरोसा नहीं कर सकता और जिस तरह के अटैक से करते चले आए हैं। पाकिस्तान और भारत के मैच से इनको क्या प्रॉब्लम है ये तो खैर मैं नहीं जानती, लेकिन ये जरूर है कि इन्होंने इस किस्म की स्टेटमेंट जरूर दी है कि जी हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में मैच ना खेलें। लेकिन उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से तो नहीं, लेकिन हिंदुस्तान की तरफ से अक्सर ये बात की जाती है कि पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का राब्ता नहीं रखना है, किसी किस्म का कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, कोई मैच नहीं होना चाहिए, कोई आर्टिस्ट वगैरह फिल्म ड्रामे या जो कुछ भी होता है वो सब कुछ नहीं होना चाहिए। बहुत कम लोग ऐसे हैं यूट्यूब के ऊपर जिनकी वीडियोस मैं बहुत ही रेगुलरली देखती हूँ। मतलब कई लोगों की ऐसे होते हैं ना, दो दिन देख ली फिर एक दिन नहीं देखी, फिर एक दिन देख ली, फिर चार दिन नहीं देखी, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी वीडियोस मैं डेली जरूर देखती हूँ और जाहिर है उससे हमें बहुत कुछ समझ में भी आता है, बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। और उन्हीं में से एक है मेजर गौरव आर्या। जी हाँ, मेजर गौरव आर्या को आप लोग जानते ही होंगे, आप सभी लोग जानते होंगे यकीनन। मुझे यकीन है कि कोई भी ऐसा नहीं है जो कहे कि जी हम तो मेजर साहब को नहीं जानते। पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान में जी जो है वो पीएम मोदी और डॉक्टर जयशंकर के बाद अगर कोई बहुत ही फेमस इंडियन है तो उनका नाम है मेजर गौरव आर्या। और अब तो जैसा मैंने कई बार पहले भी कहा है कि छोटे-छोटे एरियाज जो पाकिस्तान के हैं, चाहे वो केपीके के हों, चाहे वो पंजाब के हों, चाहे वो सिंध के हों, हर कोई मेजर गौरव आर्या की वीडियोस देखा करता है। उनके यूट्यूब चैनल को सभी ने सब्सक्राइब किया हुआ है, उनको सुनते हैं और बहुत बार बहुत तारीफ भी की जाती है। मुझे याद है कि जब आज से तीन या साढ़े तीन चार साल पहले जब मैंने इंडियन मीडिया में आना शुरू किया था, उस वक्त मेजर साहब के बारे में काफी नेगेटिव बातें भी लोग किया करते थे। बलोचिस्तान वाले तो बड़े नाराज रहते थे और कई तरह की बातें होती थी, लेकिन अब लोग जो हैं वो तारीफ करते हैं। मैंने शायद ही कोई ऐसा देखा हो पाकिस्तानी जो मुझे ये कहे कि उसने मेजर साहब की वीडियोस देखी हैं और उसके बाद वो उनकी तारीफ ना करे। वो कहते हैं वो बिल्कुल सच बोलते हैं, वो एकदम आईना दिखा रहे होते हैं पाकिस्तान को। बहुत बार बड़ा कड़वा भी बोलते हैं, लेकिन जाहिर है वो जो कड़वा बोलते हैं वो भी शायद हम लोगों के लिए बेहतर होता है कि हम संभल जाएं, हम सही हो जाएं। लेकिन इस बार मुझे थोड़ी सी शिकायत है और मैं यकीनन इस बात को जो है वो अपनी वीडियो में भी शेयर कर रही हूँ कि जो कल वीडियो आई में जो गौरव आर्या की, उसमें उन्होंने बात की यही मैचेस को लेके, क्रिकेट मैचेस को लेके, जो वर्ल्ड कप होने जा रहा है अमेरिका में, न्यूयॉर्क में, और जिस तरह की थ्रेट्स दी गई हैं और कहा गया है कि जी हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में अगर खेले तो जी उसके ऊपर अटैक किया जा सकता है। उसके इस टॉपिक के ऊपर, इस सब्जेक्ट के ऊपर जो है वो मेजर गौरव आर्या की वीडियो भी मौजूद है, जो यकीनन आप सब देख चुके होंगे। आ, मेजर साहब का कहना यह है कि जी हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में नहीं खेलने चाहिए। उनका ख्याल है कि जी पाकिस्तान के साथ कोई कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान के साथ हरगिज कोई मैच भी नहीं होना चाहिए। और अगर आ, जो क्रिकेट बोर्ड है यानी इंडियन क्रिकेट बोर्ड है, उनका ये कहना था कि अगर इंडियन क्रिकेट बोर्ड को पैसा कमाना है तो जी आप स्मगलिंग कर लीजिए, क्रिकेट खेलने की क्या जरूरत है पाकिस्तान के साथ। ये बात मुझे उनकी बहुत अजीब लगी और मुझे एज अ पाकिस्तानी मुझे बहुत बुरा भी लगा कि यार ये क्या बात हुई कि मतलब आप हमारे साथ नहीं खेलोगे लेकिन आप जाके स्मगलिंग कर लो अगर आपको बड़ा पैसा चाहिए। बात पैसे की नहीं है, सारी दुनिया में हर जगह पे अगर आप देखें तो किसी ना किसी कंट्री के साथ किसी ना किसी कंट्री की जो है वो कॉन्फ्लिक्ट चल रही होती है, प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं, एक दूसरे के ऊपर तरह तरह की स्टेटमेंट्स भी आ रही होती हैं, एक दूसरे के ऊपर अटैक भी कर रहे होते हैं। अगर हम इजराइल और ईरान को ही देख लें, इजराइल और ईरान जो है वो एक टाइम ऐसा भी था कि जब उन्होंने एक दूसरे के ऊपर मिसाइल्स, रिसेंटली मिसाइल्स एक दूसरे के ऊपर फेंके हैं, बिल्कुल जी फायरिंग की है उन्होंने, फायर किए गए हैं मिसाइल्स एक दूसरे के ऊपर। उसे उसके अलावा ये दोनों कंट्रीज आपस में फुटबॉल भी खेलती रही हैं। सऊदी अरब और इसराइल और सऊदी अरब और गल्फ की कई कंट्रीज स्पोर्ट्स में हिस्सा लेती रही हैं, चाहे वो वर्ल्ड कप ना हो, लेकिन इसराइल की टीम गल्फ कंट्रीज की जो अरब कंट्रीज हैं उनके साथ जो है वो कुछ ना कुछ गेम फुटबॉल वगैरह में इन्वॉल्व रही है। और ये आप गूगल करके देख सकते हैं कि वो लोग खेलते रहे हैं और उन्होंने स्पोर्ट्स को उस बीच में नहीं आने दिया। ये और बातें।
कि इसराइल को लेकर हमेशा से गल्फ कंट्रीज जो है उन्होंने हमेशा एक हार्ड लाइन ली है और उन्होंने कभी भी इसराइल को तस्लीम करने का की बात नहीं की, बल्कि सऊदी अरब ने जब कहा कि वो एक्सेप्ट करेगा इसराइल को, रिकग्नाइज करेगा as a state, independent state, तो उसके पीछे सारी दुनिया पड़ गई और ईरान की तरफ से भी बड़े सख्त अल्फाज कहे गए और सबने ही सऊदी अरब को मना किया। लेकिन जहां तक मैं देख रही हूँ न्यूज़ अभी जो चल रही है और जिस तरीके से आगे बढ़ रही है, तो वो दिन दूर नहीं जब सऊदी अरब जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लेगा। और अगर सऊदी अरब ने इसराइल को तस्लीम कर लिया तो इसका मतलब ये होगा कि अगला स्टेप पाकिस्तान का होगा, क्योंकि पाकिस्तान वही करता है जो सऊदी अरब करता है। तो अगर ये कंट्रीज इतना कुछ होने के बाद जो है एक दूसरे को एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ फुटबॉल भी खेल सकते हैं, एक दूसरे के साथ ट्रेड भी कर सकते हैं, सब कुछ हो सकता है, तो फिर आखिर ऐसी क्या बात है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के क्रिकेटर्स आपस में क्रिकेट नहीं खेल सकते? ठीक है, पॉलिटिशियंस के अंदर एक अलग बात होती है, वो अलग तरह का स्टेटमेंट देते हैं, वो अलग तरह के फैसले करते हैं और उनके किए गलत फैसलों की वजह से आम सिटीजन जो है वो मुश्किल में भी आ जाते हैं। मैं ये भी मानती हूँ पाकिस्तान की तरफ से कई बार गलतियां हुई हैं, पाकिस्तान ने कई बार तरह तरह के जो अटैक्स किए हैं भारत के अंदर, चाहे वो उड़ी हो, पुलवामा हो, चाहे आप मुंबई अटैक को ले लीजिए, कई तरह की चीजें हैं, पठानकोट वगैरह, वो सब हमें अच्छे से समझ आ गई है, हमें अच्छे से याद हो गई है और हमें ये भी पता है कि वो सारी गलती हमारी थी। अभी रिसेंटली आपने देखा कि जो पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर रह चुके नवाज शरीफ साहब, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी 1999 में जो एग्रीमेंट किया, पीस एग्रीमेंट किया गया था भारत और पाकिस्तान के दरमियान, उसको पाकिस्तान की वजह से वो खराब हुआ, पाकिस्तान की वजह से पाकिस्तान ने उसको वायलेट किया और इस वजह से पाकिस्तान को नुकसान उठाना पड़ा। इस बात का उन्होंने कोई बंद कमरों में या कोई बगैर कैमरों के बात नहीं की है। वहां पे जिधर मौजूद थे, पॉलिटिकल रैली, एक सेमिनार था उनका, उनकी पार्टी का, जिसमें उनको दोबारा से प्रेसिडेंट ऑफ पीएमएलएन बनाया गया था, वहां पे खड़े होके नवाज शरीफ साहब ने 10 कैमरे लगे हुए थे, वहां पे बात की है। और इस बात को ना सिर्फ पाकिस्तान के मीडिया ने बल्कि इंटरनेशनल मीडिया ने उठाया है और ये बात उन्होंने साफ साफ कही कि जी बिल्कुल अटल बिहारी वाजपेयी साहब जब आए थे पाकिस्तान और लाहौर जब उन्होंने विजिट किया था, वहां पर उन्होंने जो एग्रीमेंट किया था, पीस एग्रीमेंट जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में हुआ था, वो जो खराब हुआ, उसे जो वायलेट किया गया वो पाकिस्तान की तरफ से किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि वो जो कारगिल हुई थी उसके ऊपर भी जाहिर है कि नवाज शरीफ साहब ने अपना स्टेटमेंट दिया है कि जी उनको नहीं इन्वॉल्व किया गया और उसके बगैर ही फौज ने अपने तौर पे वो सब कुछ किया। लेकिन गलती तो बहरहाल फौज करे या पॉलिटिशियन करे, गलती तो पाकिस्तान की है। ये तो नहीं है कि फौज ने कर दिया तो जी पॉलिटिशियन उसमें से साफ निकल गए या पॉलिटिशियन ने कर दिया तो फौज इसमें से निकल गई, क्योंकि फौज हो या पॉलिटिशियन हो, है तो वो पाकिस्तान का ही ना किसी और कंट्री।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi की बातें और अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे आपने देखा Arzoo kazmi ने तो अपने गुस्से और अपनी नाराजगी का इजहार कर दिया। उनको इस बात का बुरा लगा कि Major Gaurav Arya ने पाकिस्तान से किसी भी तरह के रिश्ते, खासकर जो वर्ल्ड कप में क्रिकेट मैच होने जा रहे हैं उसके बारे में ये कहा कि भारत को पाकिस्तान के साथ किसी तरह के ना तो रिश्ते रखने चाहिए ना तो क्रिकेट के मैच खेलने चाहिए। इसमें आपने देखा Arzoo kazmi को ये बात काफी ज्यादा चुभी, जिसके बारे में उन्होंने प्रतिक्रिया दी। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।